Welcome friends, मैं हूँ आपके सामने गोरो मिगलानी, हम पढ़ रहे हैं 12th class की accountancy, हमारा series चल रहा है, partnership का chapter हमारा चल रहा है, dissolution of a partnership firm, मतलब संजितारी firm का समापन, इस chapter का हमारा ये video number 34 है, practical question हम study कर रहे हैं, तो पहले हम statement को अच्छे से study कर लेते हैं, क्या है, उचके बाद हमको देखन करना है, a और b, दो partners हैं, दोनों ने capital लगाई हुई थी, मालो, firm को बंद कर रहे हैं, firm को बंद करने के time पर capital है, 60,000, 40,000, creditors 25,000, bank balance 2,000, a ने firm को loan दिया हुआ है, 20,000 का, firm को बंद करने के time पर realization के expenses हुए है, stock से पैसा मिला है, 40,000, debtor से पैसा वसूल हुआ है, 30,000, B, जो की पार्टनर है, B, जो की पार्टनर है, firm की एक machine है, उसकी 20,000 की value है, वो उसको उतने पर ही ले गया है, other fixed assets release हुई है, मतलब बाकी की जो assets है, उससे जो पैसा वसूल हुआ है, वो हुआ है, 60,000, आप caution में देखने वाली ये बात ये है, कि हमको property से कितना कितना पैसा वसूल हो रहा है, ये तो पता है, पर in property की book value क्या है, ये हमको नहीं पता है, क्योंकि realization के time पर, firm के समापन के वक्त, हमको ये पता होना बहुत जरूरी होता है, कि इन properties की book value कितनी है, क्योंकि book value हमको पता होगी, तब भी हम अपना realization account को complete कर पाएंगे, और इस question के अंदर अब हमको ready क्या करना है, सबसा important realization account, partner का loan account, capital account, and last में cash या bank account, जैसा कि मैं आपको भी बता रहा था, इस question में हमारे पास assets की book value कितनी है, हमको पता नहीं है, वो पता करने के लिए हमको definitely firm के बंद होने के वक्त की एक बड़ी balance sheet हमको prepare करनी होगी, हमको assets की book value को पता करना होगा, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास data है, balance sheet से related, आप इसमें fit कर देजिए, A की capital, B की capital, A की capital firm के बंद होने के time कितनी है, 60,000, B की capital firm के बंद होने के time, 40,000, creditors, 25,000, ठीक है, bank balance, 2,000, A ने firm को loan दिया हुआ है, 20,000, ठीक है, अब हमको question में देखो ध्यान से, liability side के अंदर इतना सारा total आ रहा है, जबकि asset side के अंदर हमारे पास 2,000 का balance है, मलब यह जो बीच का जो difference है, आपको नजर में आ रहा gap, इस gap को हम कह सकते हैं कि यह assets है, यह assets की book value हमारे पास find out हो जाएंगी, तो अब हम क्या करते हैं, liabilities का total कर देते हैं, 1,00, 1,25,000 और यह 1,45,000, 2,000 आप less कर देना, तो हमारे पास 1,43,000 हमारे पास assets की value आ गई है, इसको हम bracket में लिख सकते हैं, balancing figure, इसके बाद आप क्या कीजिए, balance sheet को आप यहाँ पे stop कर देजिए, main target हमारा यह था, find out हो चुका है, अब हमको क्या करना है, simple सी बात, realization account, assets को transfer कीजिए, two century assets, 1,43,000, creditors को, buy creditors, 25,000, ठीक है, question में यह देखिए, stock के release होने से 40,000, debtor के release होने से 30,000, other assets की sale होने से 60,000, तो 60, 30, 90, 90 और 40, 1,30,000 रुपए, तो assets को sale करने से, हमारे पास जो पैसा आया है, वो है 1,30,000 रुपए, ठीक है, आप यहाँ पे bank account यूज करना, क्यूंकि caution में हमारे पास bank balance given है, ठीक है, तो assets को sale करने से, 60, 30, 90 और 40, 1,30,000 हमारे पास पैसा आ गया, अब यह देखिए, B एक property लेके गया है, B लेके गया है, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, बीज capital account, कितना, जितने की वो लेके गया है, लिख दिया हमने, realization के expense कितने हुए है, 800, लिख दिजिए, question के अंदर creditors की payment को लेकर आपको कुछ नहीं कहा गया, तो मतलब creditors को हमने full payment करनी है, यह creditor हमने payment कर दिया, question में यह देखिए हमारे पास, क्या, realization में लिखने के लिए कुछ और है क्या, एका loan नहीं लिख सकते, इसके लिए हमको loan account अलग से ready करना है, क्योंकि firm के rules के according, firm के समापन होने के rules and regulation के according, question, realization account ready करती है, उसके बाद अगर किसी partner ने firm को loan दिया हुआ है, तो उसके लिए हम loan account अलग से ready करते हैं, तो मतलब हमारे पास कोई भी और item हाफ fit करने के लिए नहीं है, हम क्या करेंगे, realization account का total कर देंगे debit और credit side का, तो हम क्या करते हैं, credit side का total कर देते हैं, पच्चिस हजार, एक लाग तीस हजार और बीस हजार, यहां का total आगया एक लाग पिच्चतर हजार, एक पिच्चतर में से हम ये वाला तीनों less करके देख लेते हैं, 143 माइनस 25 माइनस 8, यहां पर देखिए क्या हमारी कोई एक अधी item और leave हो गई हो, total एक पर दुबारा करके देखते हैं, 25, एक लाग तीस, 20, ठीक है, मैंने यहां पर 8,000 को count कर लिया था, एक पर दुबारा से less करके देखते हैं, माइनस 800 माइनस 25,000, हमारे पास 6,200 का profit आ रहा है, 175 में से तीनों को less करोगे तो 6,200 का हमारा profit आ रहा है, दोनों partners में अपने divide कर देना है, 2 profit, 2 profit transfer to A's capital account to B's capital account, caution के अंदर देखो, हमारे पास ratio given नहीं है, क्या करेंगे, 6,200 को दोनों partners में equal equal divide कर देंगे, तो 3,100 A के पास profit, 3,100 B के पास profit, दोनों की capital account की credit side में यह profit चला जाएगा, अब हमको क्या ready कर रहा है, partner का loan account, partner का जब आप loan account ready करोगे, तो क्या करना होगा हमको, यहां लिख देना, is loan account, by balance BD, loan कितना था, 20,000, यहां पर क्या कीजिए, payment कर दीजिए, बस, loan account हमारा खतम हो जाएगा, दोनों तरफ, total लगाईए, और loan account हमारा prepare हो गया, तो realization account बनाने के बाद, जो हमारा second step होता है, वो होता है, partner का loan account, तो question में हमें देख लेना चाहिए, कि क्या किसी partner ने फर्म को loan तो नहीं दिया हुआ है, loan दिया हुआ है, तो loan account उसका clear कर दो, loan account बनाने के बाद हम क्या करेंगे, capital account, तो capital account, दोनों partner की opening capital, by balance BD, 60, 40, profit, by realization account, 3100, 3100, लिख दिया, question के अंदर, B एक property लेके गया था, 20,000 की, तो B के debit में लिख दो, to realization account, कितने की property लेके गया, 20,000 की, लिख दिया, question में और देखिए, क्या हमारे पास कुछ partners में और divide करने के लिए ना हो, अगर नहीं है, तो हम क्या करेंगे, दोनों का total लगा देंगे, 63,100, यहाँ पर कुछ नहीं है, B के इस total में से, हम, B के इस total में से, यह total अब less कर दो, तो यहाँ फर्म क्या करेंगे, इनको final payment कर देगी, क्या लिखने हैं आपने यहाँ पर two bank account, यहाँ पर दोनों साइट, total equal हमारा equal हो जाएगा, ठीक है, और इधर भी अपने को क्या करना है, total equal कर देना, same total हमने यहाँ पर लिखना है, double underline करके, बंद कर देना, question में हमको क्या करना था, final payment का पता करना था, यहाँ से, अब हम क्या करेंगे, क्योंकि कोशन में हमारे पास, bank balance दिया हुआ है, इसलिए हम यहाँ पर क्या ready करेंगे, bank account, bank balance स्टार्टिंग से, हमारे पास कितरा रखा हुआ है, 2000, यहाँ लिख दीजिए, अब यह देखिए, कि हमारे पास पैसा कहां कहां से आया है, कहां कहां से गया है, दो ही वाते चक करनी है, पैसा कहां से आया, कहां से गया, तो यहाँ पर देखो, पैसा कहां कहां से आया, एक लग तीस जार आया था, properties को sale करने से, क्योंकि हमने, यह sale किया, इससे पैसा आया यह पैसा आया तो मैंने तीनों का टोटल यहां लिख दिया उसके बाद अपने को क्या करना है यह देखो पैसा कहां कहां गया 800 रपए Realization Expenses 25,000 रपए Creditors की Payment 20,000 पए Partner की Loan की Payment लास्ट में दोनों Partners को Payment 63,100 23,100 Cash Account Ready करने का सबसे Easy Way यही होता है आप Realization Account से चेक करना स्टार्ट कीजिए पैसा कहां कहां से आया पैसा यहां आया लिख दिया गया ये गया ये भी गया यहां पे दोनों लिख दिया ये पैसा गया लिख दिया final payment की लिख दिया simple सा है उसके बाद आपको कहीं पर भी confusion नहीं होती है इसके बाद हम क्या करेंगे दोनों का total अगर हमारा equal आ गया तो caution के अंदर क्या होगा हमारे पास बदलब caution करने में हमने कहीं पर भी गड़बटे नहीं किया है तो दोनों side का total करके देखते हैं इधर का total हमको दिखाई दे ही रहा है एक लाग बतीस अजार credit का total और कर लेते हैं right one three two triple zero ठीक है bank account आपको पूरा complete अच्छे से ready करना होता है पूरी statement हमको लिखनी होती है to balance bd to realization account whatever जो भी आप लिखते हो ये वाली बाते मैं आपको पीछे वाली वीडियो में बहुत बार बहुत अच्छे से step by step हम सिखा चुके हैं तो वो वीडियो आप अच्छे से देखिएगा क्योंकि ये वाले topics हमारे बहुत fast way के अंदर चल रहे है target हमारा है caution को फटा-फट complete करना मालो ये caution आपका exam में 5 marks के अंदर आ जाए ये 2 marks के अंदर आ जाए तो कैसे complete करोगे इतना fast forward हमको लेके चलना पड़ेगा हमारा brain बिल्कुल active हमको रहना चाहिए तो bank account हमारा complete हो गया है caution हमारा complete तो इस caution में हमारे पास first target क्या था sundry asset sale की ये तो पता है कितने में sale की पता नहीं book value हमने सबसे पहले find out कर ली थी book value find out करने के लिए हमने क्या किया balance sheet ready किया फिर real estate account ready किया creditors को payment करने के बारे में caution कुछ नहीं कहा गया था तो इसलिए हमने creditors को 25,000 की full payment की profit आया, transfer किया capital account start किया, final payment की इससे पहले loan account start किया था loan account की even payment कर दी bank account ready किया, पैसा starting में रखा हुआ था 2000, कहां से आया assets को sale करने से, कहां कहां गया, पैसा याम ने लिख दिया इसके बाद हमने देखा कि फरम बंद हो चुकी है, debit और credit side दोनों equal हो चुकी है, मतलब हमारे पास एक रूपया भी नहीं बचा मलब हमने caution करने में कहीं पर भी कोई गड़बड नहीं की है तो next video के अंदर हम फिर से एक इस type के caution का एक extension form study करेंगे तो मिलते हैं जल्दी से next video में